एलो फ्रेंड्स गुडबर्निंग नमस्ते पड़ाम सस्री अकाल असलाम आलेकूं वेलकम टू माई नूज ब्लॉग अगत है आपकान मेरे नए ब्लॉग में देखी में कंपस के अंदर प्रसर सफाई कराने से लिए इधार देखे रुदा हुदा है परदो के तूटा फूटा बेंच पड़ा हुआ है दर दिवाल की तरफ इधर भी स्माम गंदगी है इसको साप करा करके इन बच्चों के लिए ना सारी गंदगी यहां पर पजू हुई है तूटा फुटा स्पड़ा हुआ है इसको साफ करवातने है नहीं है पहले एतना एरि है चाहिए उखर पता ही कुल है जी रहा है साप कदर खरार मिल जाते हैं उसे मार्दा अफिर जो नहीं कि है हाई वाला जो नहीं बहुत ज्यादा गंदाव है नदेर दिन से घास को जोना है तुटल-फुटल बेंच है झाल बेंच है मुबाइल में कुछ काम था तो इसके लिए आजए जलपान के लिए क्रेश्टों में आए हुए हैं और आग्या है गाजर काहलुआ इस दर्मार्सा दिखा रहे हैं यह है यह सो ग्राम है और तीस रुप्या दाम है जखिए और दर यह सब दुकाने तो आग्या पार पार दो चाहर करने के लिए थोड़ा सामों को कलेंडर चाहिए तो इसलिए हम भी आगे दुकान में प्रिंटिंग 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 वैं कि यहां पे खजर कैलेंडर और क्या क्या चप्वाना है तो पूछ लेते हैं मैंने असाब से और उसके बाद लेके चलना है व्लाग में बने रही है हमारे साब मार्साब भी आए हैं और आसा कुछ रुटान है मेरा बाबा का मंतर पड़ा है व्ला साच चला जा मार्साब इसमें चला जाए है यहां को इस भी आए है वह जो कि विर बाबा यहां पर लाग जाए है और यह है फिरिनक्भी ये बाबा कदर साय है यह नजगीर बाबा कर दो आप लोग बिजासन कर लीजिए यह हमेशा लोगों कि सायता करते हैं और इधर मजार है मैलाओं को चड़ना माना है निखा हुआ है यह सहीद बाबा का अथान है कि यह से बाब करूट निए डें तो कहते हैं । फिल सरह सीधर कर लीजिए। कि आइक रख लिससरल कर लीजिये यह भुआ हुआ है। है यह है। है भुआ हhr है। कि अब